हेलो फ्रेंड्स आइम चैंपियन महिपाल आज हम सी प्लस प्लस में कंस्ट्रक्टर के बारे में सीखने जा रहे हैं जिसमें हम डिफॉल्ट आर्गुमेंट पास करेंगे तो यहां पर मैंने एक क्लास बनाई स्टूडेंट इसमें दो मेंबर्स ली एक आर एंड इंटीजर ट सेकंड है यहाँपर जो मैंने घियर आर्गुमेंट ले रहा हूँ इन पैरामिटर्स के अंदर एक याकी वैल्यू मैं जीरो भाई डिफॉल्ट सैट करता हूं गश्की वैल्यू लिपाई डिफॉल्ट क्या होगा इसे फाइदा यह होगा अगर मैं खेक मनाते हुए कोई भी parameter पास नहीं करता कोई भी argument पास नहीं करता तो by default a की value 0 हो जाएगी and x की value none हो जाएगी and यह execute हो जाएगा अगर मैं एक argument पास करता हूँ तो वो value a से replace हो जाएगी and x की value none रह जाएगी and अगर मैं दोनो arguments पास करता हूँ तो दोनों की value change हो जाएगी और वो save हो जाएगी तो इससे फाइदा क्या हुआ इससे फाइदा यह हुआ हमें तीन अलग लग constructor नहीं की जूर नहीं पड़े एक के अंदर है हमने काम किया कि next मैंने get data का एक function है जाकि हम अपनी मर्जी से बाद में data chain कर सकें and then put data ताकि हम data show कर सकें यहाँ पर main में देखते हैं आप क्या किया यह तीन object नहीं फर्स्ट s, second s2 and third s3 s के अंदर मैंने कोई भी argument pass नहीं किया इससे क्या होगा जो by default value is equal to 0 and x is equal to none यह rn and x name में save हो जाएंगी then s2 के अंदर एक argument pass किया to तो एक रोल लंबर तो हो जाएगा हमारा to name हो जाएगा none then third में मैंने दोनों argument pass किये है and then तिन्नों को food data से show किया है तो आईए इसकी output देखते हैं यह देखिए first में कोई भी argument pass नहीं किया तो none and 0 next में एक किया हो तो रोल लंबर 2 हो गया and name none third में दोनों की है तो my name and roll number दोनों आगा है तो यह है constructor with default argument thank you very much